नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का EduExpress में। आइए आज हम लोग देखते हैं प्रीवियस ईयर जो question paper हैं, जो 39 से लेकर 64th BPSC Mains में पूछा गया उसे देखेंगे हम लोग। यह जो है आपका जो जनरल स्टडी का पेपर टू है, उसका Section-1 के तहत जो POLITY है उससे जो है सारा प्रश्न इसका रहेगा। इसमें जो है टोटल इकसठ क्वेश्चंस हैं जो आपको 65वीं BPSC के मुख्य परीक्षा के लिए बहुत ही लाभदायक रहेंगे और इससे आपको ट्रेंड एनालिसिस के आपको पता चल जाएगा कि आपको POLITY में किस किस टॉपिक पर आपको विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। आइए तो अब प्रारंभ करते हैं हम लोग। देखिए इस पूरे जो अभी मैंने चार स्लाइड्स बनाया है जो आप पिछले 39 से लेकर 64 तक में जिस जिस टॉपिक से पूछा गया था जिस प्रश्न जहाँ जहाँ, तो उसको सारे को मैंने इंगित करने का प्रयास किया। जैसे देख सकते हैं कि इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जो कौन कौन टॉपिक आपके मद्देनजर, जैसे केंद्र संबंध हो गया, निर्वाचन आयोग हो गया, संवाद हो गया, दबाव समूह हो गया, या फिर आपको न्यायिक सक्रियता होगी, जाति जाति की भूमिका, वर्ग की भूमिका, गठबंधन की, क्षेत्रवाद, पंचायती राज, इन सभी जो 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 टॉपिक है उसको मैंने क्रमवार से कर दिया है कि आपको किस किस टॉपिक से कब कब प्रश्न पूछे गए हैं। आगे भी देख सकते हैं इस रूप से स्लाइड है पूरा, यह पूरा दिखाने की कोशिश किया गया है, देख सकते हैं आप इसमें। तो आइए पूरा इस वीडियो में जो हम लोग उसको जो है आपका सिक्सटी फोर, सिक्सटी थ्री, उसके बाद सिक्सटी से सिक्सटी टू, उसके बाद ये जो पूरे जो एग्जाम्स हुए हैं BPSC के उसको क्रम वाइज देखेंगे हम लोग। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं स्लाइड्स का और एनालिसिस कर सकते हैं कि किस किस पे आप लोगों को ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है, देख सकते हैं। आइए तो हम लोग प्रारंभ करते हैं बिना किसी देरी के। इसके साथ मैं मनीष कुमार, मेरे बारे में देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। हाँ, अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और हिट द बेल आइकन। अगर आप ये वीडियो Facebook पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए। साथ ही आप EduExpress से विभिन्न सोशल साइट्स पर जुड़ सकते हैं। साथ ही मैं जो वीडियो के अलावा बहुत कुछ मटेरियल प्रोवाइड करता हूं जो इस आपको सोशल साइट्स पे ही अवेलेबल मिलेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए चौसठवीं BPSC जो एग्जाम था वो जुलाई 2019 में हुआ था। इसमें जो प्रश्न पूछा गया था उसे देखते हैं हम लोग, तेजी से देखेंगे ताकि हम लोग कम समय में सारे प्रश्नों का एनालिसिस कर सकें और हम लोग ध्यान दे सकें कि कौन कौन से टॉपिक को हम लोग को कम्प्लीटली खत्म कर लेना अच्छे तरीके से। तो आइए हम लोग प्रारंभ करते हैं। तो भारतीय संविधान अपनी प्रस्तावना में भारत को एक समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य घोषित करता है। इस घोषणा को क्रियान्वित करने के लिए कौन से संवैधानिक उपबंध दिए गए हैं? तो आप ध्यान, आप लोगों को जो है पहला ही जो संविधान का भाग है प्रस्तावना, उसी से आपका प्रश्न पूछा गया है। आप में ये जो आपका टर्म जो है समाजवादी टर्म, लोक धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक, ये सब टर्म को आपको समझाना है, किस प्रकार से गणराज्य सब टर्म को समझाना है। साथ में आपको जो संवैधानिक उपबंध उसके बारे में दिए गए हैं, आगे जो आर्टिकल्स दिए गए हैं उससे भी आप लोगों को दिखाना है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। उसके बाद है कि भारत में राज्य की राजनीति में राज्यपाल की भूमिका क्या होती है, साथ में आलोचना उसका परीक्षण करना है। और खासकर क्या है, विशेष रूप से बिहार के संदर्भ में क्या वह एक कठपुतली है? ध्यान रखिएगा, यह जो प्रश्न था यह चौसठवें BPSC में बहुत विवादित प्रश्न था और इस प्रश्न को सेट करने वाले जो प्रोफेसर थे उसे भी ब्लैकलिस्ट कर दिया गया है आगे आगामी एग्जाम्स में क्वेश्चन सेट करने के लिए। देखिए ये जो आपको राज्यपाल की भूमिका है, और बहुत बार इस पर प्रश्न उठता है कि ये केंद्र के एजेंट के रूप में कार्य करता है तथा पपेट के रूप में कार्य करता है, तो उसी रूप में आपको आंसर देना है कि किस प्रकार से राज्यपाल की क्या कार्य भूमिका है तथा इसकी जो विवेकाधीन शक्तियां हैं वो किस प्रकार से जो है इसे इन सब चीज़ों से अलग करता है, तो इसे आपको दिखाना था। उसी रूप से अगर तीसरा प्रश्न की बात किया जाए तो भारतीय शासन में न्यायिक सक्रियता एक नवीन अभिधारणा है। तो जुडिशियल एक्टिविज्म जो है वो एक नई धारणा है, जैसे पीआईएल दाखिल करना, इस प्रकार की जो चीज़ें हैं वो अब बहुत तेजी मात्रा में हो रही है। तथा न्यायिक सक्रियता के पक्ष और विपक्ष, देखिए आपको पक्ष इसका क्या पॉजिटिविटी है और उसका विपक्ष कैसे निगेटिव है, इसका इम्पैक्ट होता है, उसे भी आप लोगों को दिखाना है और जो मुख्य तर्कों को स्पष्ट करना है। तो साथ में देखिए जब केरल का जैसे कि मंदिर प्रवेश वाला मुद्दा हो गया, या फिर बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जहाँ पे जो है जो कोर्ट जो है वो न्यायिक सक्रियता दिखाता है, उसके पक्ष और विपक्ष के जो है जैसे जल्लीकट्टू वाला विवाद हो गया, तो उस रूप से इसके पक्ष और विपक्ष को दिखाना है केस एनालिसिस करते हुए। आइए बढ़ते आगे। बहुत अधिक राजनीतिक दल भारतीय राजनीति के लिए अभिशाप है, इस तथ्य को बिहार के परिप्रेक्ष्य में स्पष्ट कीजिए। देखिए कहीं भी किसी भी क्षेत्र के लिए बहुत राजनीतिक दल जो होते हैं वहाँ के जो वोट बैंक होते हैं उसको विभाजित कर देते हैं तथा एक कम वोट प्रतिशत में ही कोई भी राजनीतिक दल वो सत्ता में आ जाता है, तो यह भी एक रूप से खतरनाक होता है। तो बिहार के परिप्रेक्ष्य में किस प्रकार से यह प्रभावित करता है, और बिहार के परिप्रेक्ष्य में अगर बात किया जाए तो आपका जो वहाँ पे जो जाति के आधार पर बहुत सारे राजनीतिक दल गठित हुए हैं, आपके समाज के आधार पर हुए हैं, तो उन सब चीज़ों को आप लोगों को ध्यान देते हुए यहाँ जो क्षेत्रीय राजनीतिक दल है उसके परिप्रेक्ष्य में आप लोगों को करना है, किस प्रकार से भारतीय राजनीति में यह अहम भूमिका निभाते हैं। जैसे आगे देख सकते हैं गठबंधन की राजनीति में भूमिका निभाते हैं और सब जगह यह भूमिका निभाते हैं। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब देख सकते हैं तिरसठवें BPSC में जो प्रश्न पूछा गया, देखिए अब हम लोग लास्ट में चौसठवां देखे, तिरसठवां देखेंगे, उसके बाद अब जो है नेक्स्ट में साठ से बासठवां स्लाइड में देखेंगे, उसके बाद इसी रूप से सभी स्लाइड में जो एग्जाम BPSC के हुए थे उसी बार देखते हुए चलेंगे हम लोग। तो तिरसठवां प्रश्न पूछा गया था, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के संचालन में भारत के जो निर्वाचन आयोग है उसकी भूमिका का गंभीरता से जांच कीजिए। इस संबंध में चुनावी पहचान पत्र जो दिया जाता है आयोग द्वारा, तो उसके बारे में किस उद्देश्य से कार्य करती है, तो आपको ध्यान रखना होगा कि चुनावी पहचान पत्र है जिसमें इस, इस प्रारंभ में इसमें फोटो वगैरह नहीं दिया जाता था, उसके बाद मतदाता सूची होती थी, ये सब भी पूर्ण रूप से नहीं था अवेलेबल। अब किस प्रकार से सुधार सुधार किए गए हैं चुनावी पहचान पत्र के संदर्भ में, तो इसे आप लोगों को लिखना था। तो इसमें दो तीन आयाम में प्रश्न को लिखना होता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्या आप सहमत है कि भारतीय राजनीति आज मुख्य रूप से वर्णात्मक राजनीति के बजाय विकास राजनीति के आसपास घूमती है? देखिए ये प्रश्न जो है आपको भारत के संबंध में जो वर्णात्मक राजनीति होता है, वर्ण का मतलब आपको जातिगत आधार पे, धर्म के आधार पे, इस आधार पे जो वर्णात्मक राजनीति होती है, इसके बजाय विकास की राजनीति जो है वो ज़्यादा जो है बल दिया जा रहा है उसके ऊपर। तो देखिए, बिहार के संदर्भ में चर्चा करनी थी आपको, तो आपको देखना होगा अभी जो उदाहरण समेत आपको दिखाना होगा कि किस प्रकार से यह वर्णात्मक राजनीति के बजाय विकास की राजनीति अब अपनाया जा रहा है। और पॉजिटिव निगेटिव देखते हुए इसको सकारात्मक रूप से आंसर लिखना था। आगे बढ़ते हैं कि हाल के दिनों में भारतीय पार्टी की राजनीति में बढ़ते क्षेत्रीय राजनीतिक दलों का क्या प्रभाव है। देखिए, जो जो राष्ट्रीय पार्टी होती है और जो क्षेत्रीय पार्टी, दो प्रकार की पार्टियां होती है। तो क्षेत्रीय राजनीतिक दल अभी जो है किस प्रकार से भारतीय राजनीति में प्रभाव डाल रहे हैं उसे भी देखना होगा। किस प्रकार से जो गठबंधन की सरकारें बढ़ रही हैं और किस प्रकार से क्षेत्रीय आकांक्षाएं को एक महत्व दिया जा रहा है और इसका जो महत्व, जो उसका प्रभाव है वो उसको भी दिखाना है आप लोगों को। आगे बढ़ते हैं हम लोग, संविधान और संवैधानिकता के बीच में क्या अंतर है, तो आप लोगों को दिखाना है संविधान और संवैधानिकता के बीच के अंतर दिखाना है। भारत में क्या है, भारत के सुप्रीम कोर्ट द्वारा अनुमोदित मूल संरचना के सिद्धांत के बारे में गंभीरता से जांच करें। तो देखिए, जो मूल संरचना का सिद्धांत जो था, जैसे कि केशवानंद भारती वाला जो केस है, आपने जरूर सुना होगा, इसमें मूल संरचना के सिद्धांत के बारे में दिया गया था। और इसके अलावा भी बहुत सारे केस में इसको दिया गया है मूल संरचना सिद्धांत के बारे में, तो उसका गंभीरता से जाँच करना है। और आप लोगों को ध्यान रखना है कि संविधान और संवैधानिकता इसके बारे में भी आप लोगों को बताना है इसके अंतर को। आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए, केंद्र प्रायोजित योजना केंद्र और राज्य के बीच में हमेशा विवाद का मुद्दा रही है। प्रासंगिक उदाहरण का हवाला देते हुए चर्चा कीजिए। तो देखिए, तो जैसे सेंटर स्पॉन्सर्ड स्कीम्स जो होते हैं, जैसे कि मैं आयुष्मान भारत अभी देख सकते हैं कि इसको वेस्ट बंगाल में भी नहीं लागू किया गया, उसी रूप से दिल्ली में भी लागू नहीं किया गया। तो एक प्रकार से देखा जाता है कि जो केंद्र में जो सरकारी हैं और उसके विपक्ष के कोई अन्य सरकार अगर राज्य में होती हैं तो उसके जो बहुत सारी योजनाओं को वो लागू नहीं करते। तो उसका जो उदाहरण देते हुए आप लोगों को दिखाना था क्या कारण है, क्यों ऐसा होता है, आप आपको ये सबको आपको लिखना था आंसर में। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखिए, साठ से बासठवीं में जो प्रश्न पूछा गया उसे देखते हैं। यह जो एग्जाम था दो हज़ार अठारह में आपका हुआ था। देखिए, ये आपका राज्य की नीति निर्देशक तत्व यानी डीपीएसपी पवित्र घोषणा मात्र नहीं है, बल्कि राज्य के जो नीति के मार्गदर्शन के लिए सुस्पष्ट निर्देश है। तो किस प्रकार से जो डीपीएसपी होते हैं वो राज्य के जो है नीति मार्गदर्शन का कार्य करते हैं, उस पर चल के कोई भी राज्य जो है कल्याणकारी राज्य बन सकता है, उसके बारे में आप लोगों को लिखना था। उसके बाद क्या व्याख्या कीजिए और बताइए कि ये व्यवहार में कहाँ तक लागू किए जाए। ठीक है, देखिए एक प्रकार से हम लोग जानते हैं कि डीपीएसपी जो है वो गैर न्यायिक है। अगर डीपीएसपी का उल्लंघन होता है तो उसको हम लोग न्यायालय में नहीं जा सकते संरक्षण के लिए। उसके बाद क्या है कि डीपीएसपी में जो प्रावधान दिए गए उसे कानून बनाकर राज्य द्वारा इंप्लीमेंट किया है, तो इसको आप, आप लोग ध्यान रखिएगा। और साथ में जो इसके व्याख्या है, इसको जो राजनीति के उसको बताना था और साथ में व्यवहार में कहाँ तक लागू है इसे भी दिखाना था आपको। बिहार के संदर्भ में भी चर्चा करनी थी आपको। अगला प्रश्न है कि हिंदुत्व अवधारणा का परीक्षण कीजिए, क्या यह धर्म निरपेक्षवाद का विरोधी है। देखिए, हिंदुत्व की अवधारणा क्या है, हिंदुत्व जो अभी के परिप्रेक्ष्य में जो हिंदुत्व की अवधारणा को मोड़ा जा रहा है वो क्या है, और जो प्राचीन जो अवधारणा थी उसे क्या है, इस दोनों का तारतम्यता स्थापित करते हुए तो इसको आप लोगों को पॉजिटिविटी इसको दिखाना था कि क्या धर्मनिरपेक्षवाद का विरोधी है। तो है या नहीं है, आप लोग इसको एनालिसिस कीजिए और आंसर राइटिंग में प्रयोग कीजिए, क्या है यह धर्मनिरपेक्ष का विरोधी है या नहीं है हिंदुत्व में। आगे बढ़ते हैं। देखिए, भारतीय राजनीति में प्रमुख दबाव समूहों की पहचान कीजिए और भारत की राजनीति में उनकी भूमिका का परीक्षण कीजिए। दबाव समूह यानी प्रेशर ग्रुप्स। तो देखिए, भारत के विभिन्न प्रकार के प्रेशर ग्रुप्स काम करते हैं जो गैर राजनीतिक एक तरह से होते हैं, वो राजनीतिक प्रक्रिया में भाग नहीं लेते हैं। जैसे मान के अन्ना हजारे का आंदोलन जो था वो लोकपाल बिल को लाने के लिए था, तो वो एक दबाव समूह का काम किया था। उसी रूप से जो है दबाव समूह जो है सरकार की जो नीतियाँ होती है उसे प्रभावित करने के बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जैसे कि विभिन्न विभिन्न संगठनों का दबाव समूह होता है, जैसे छात्र को छात्रों का दबाव समूह होता है, आप लोग देख सकते बहुत सारे संगठन है, एन एस यू आई है, ए बी वी पी है, I S F I है, बहुत सारे संगठन है। उसी रूप से अगर देखा जाए तो वकीलों का संगठन होता है, उसके बाद सरकारी कर्मचारियों का संगठन होता है, शिक्षकों का संगठन होता है, आपका किसानों का संगठन होता है, तो विभिन्न दबाव समूह होता है। ये प्रत्यक्ष रूप से राजनीति में भाग नहीं लेते हैं, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से जो है अपनी नीति निर्माण में यह भूमिका निभाते हैं। उसी रूप से अगर देखा जाए तो बिहार की राजनीति में राज्यपाल की शक्तियां तथा वास्तविक स्थिति का वर्णन कीजिए। देखिए, राज्यपाल से फिर प्रश्न पूछ लिया तो राज्यपाल की शक्तियां दिखानी थी, उसको कार्य को दिखाना था, उसको वास्तविक स्थिति क्या है, उसको मैंने कि उसकी जो स्थिति है वो केंद्र के संबंध में आपको कंपेरिजन करके बताना था कि किस प्रकार से यह वास्तविक स्थिति किसके क्या है, और इसके बिहार के संदर्भ में इसको चर्चा करनी थी विशेष संदर्भ में। आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए, अब छप्पन से उनसठवां BPSC जो आपका 2016 में हुआ था, उसका प्रश्न देखते हैं हम लोग कि देखिए, भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों का वर्णन करना है। तो ये मौलिक अधिकार से प्रश्न पूछे गए हैं, जो जो मौलिक अधिकार दिए गए हैं उसे वर्णन करना था। किस प्रकार ये जो अनुच्छेद 21 है, आर्टिकल 21, न्यायिक व्याख्याओं ने जीवन के आधार के विषय का क्षेत्र को विस्तारित किया है। देखिए, आर्टिकल 21 के तहत से बहुत सारे जो जीवन जीने के जो अधिकार हैं उसको दिया जाता है। अभी तो मुख्य रूप कौन कौन अधिकार है आपको पता है तो कमेंट में जरूर बताएं आप। देखिए, और इन अधिकारों की व्याख्या की जाएगी जो सुप्रीम कोर्ट द्वारा और भी अधिकारियों द्वारा, और जो इसकी जो जीवन के जो अधिकार हैं उसे भी बढ़ाया जाता है समय के हिसाब से। मतलब कि जो जैसे मांगे पहले सोने का अधिकार था, पहले ये नहीं था स्टार्टिंग में, लेकिन उसको बाद में ऐड ऑन किया गया। उसी रूप से बहुत सारे अधिकार को ऐड ऑन किया जाता है। तो इसको आप लोगों को किस प्रकार लिख सकते हैं उसे आप लोग सोचिए और लिखिए आंसर। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, भारतीय चुनाव राजनीति में जाति की भूमिका। देखिए, जाति की भूमिका जो होती है का आकलन कीजिए। बिहार 2015 के चुनाव में जाति की भूमिका ने किस सीमा तक प्रभावित किया है? तो देखिए, बिहार के संदर्भ अगर आप POLITY पढ़ रहे तो जाति की भूमिका ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक बनता है बिहार के संदर्भ में। तो यह जो 2015 में इलेक्शन हुआ था, इसमें चुनाव में जो किस प्रकार जाति की भूमिका ने जो है किस सीमा तक प्रभावित किया था इसको इलेक्शन को, तो उसको भी दिखाना था आप लोगों को। आप लोग एनालिसिस कीजिए कि जितने जितने पार्टी को जितने वोट आए, किस आधार पर वोट आए और वो किस प्रकार के जो अपना एजेंडा है उसको लेकर चल रही है और किस प्रकार का संकल्प पत्र यानी मैनिफेस्टो था, इस आधारों पर उन सबको एनालिसिस करना था। अब कीजिए एनालिसिस।
उसी रूप से अगर सोलहवां प्रश्न देखा जाए तो भारतीय संघात्मक व्यवस्था में केंद्र तथा राज्यों के मध्य तनाव के क्षेत्र का विश्लेषण कीजिए। देखिए केंद्र संबंध के बारे में यहाँ आ गया। केंद्र संबंध जो जानते हैं कि हम लोग जैसे विधायी, प्रशासनिक, वित्तीय प्रकार के संबंध होते हैं, तो उसमें जो तनाव आ रहे हैं जो अभी हालिया समय में किस प्रकार देखा जा रहा है उसको देखा आपको विश्लेषण करना था। उसके क्या है, वर्तमान समय में संघीय सरकार तथा बिहार राज्य के मध्य संबंधों का वर्णन कीजिए। तो देखिए बिहार और, और जो केंद्र के संबंध में जो संबंध चल रहे हैं उसका भी वर्णन करना था स्पेशली इसके बारे में। तो जैसे बिहार के द्वारा बहुत लंबे समय से विशेष राज्य का दर्जा का मांग किया जा रहा है, लेकिन अभी केंद्र द्वारा उसे नहीं दिया गया है। या इसके सम, इसके अलावा भी बहुत ऐसे मुद्दे हैं जिसपे जो है बिहार और केंद्र के बीच में जो है समन्वय है तथा कहीं कहीं आप लोगों का विरोध भी देखने को मिलता है। अगला प्रश्न देखते हैं अब हम लोग कि न्यायिक पुनरीक्षण से आपका क्या अभिप्राय है, जो जुडिशल रिव्यू जिसे बोला जाता है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा प्रतिपादित मूल ढांचे का सिद्धांत का आलोचनात्मक वर्णन कीजिए। देखिए फिर आ गया मूल ढांचा, तो आप लोग जो मूल ढांचा जो है संविधान का, ऐसे जो है इसके संबंध में जितने भी के, केस हैं केशवानंद के अलावा और भी जो केस है उसको आप लोग अच्छे से एनालिसिस कीजिए, अच्छे से पढ़िए। और संविधान जो सर्वोच्च न्यायालय द्वारा है ये जो है सर्वोच्च न्यायालय आपका संविधान का कस्टोडियन होता है, इसका एक तरह से संविधान के व्याख्याता होता है। उसके बाद क्या है कि न्यायिक पुनरीक्षण से आपको क्या अभिप्राय है, तो जैसे कि आपको देखते हैं कोई भी कानून या कोई भी लॉ जो इम्प्लीमेंट किया जाता है तो वो सही है कि नहीं, वो संविधान के अकॉर्डिंग है कि नहीं, वो उसे जांच करना। तो इस प्रकार का जो है किस प्रकार से इसको आप लिख सकते हैं तो उसे लिखने का प्रयास कीजिए। अगला प्रश्न देखते हैं। यह तिरपनवीं से पचपनवीं BPSC में एग्जाम में पूछा गया था कि भारतीय संघीय व्यवस्था और केंद्र राज्य के प्रशासनिक संबंधों का राष्ट्रीय आतंकवाद रोधी परिषद एनसीटीसी के विशेष संदर्भ में वर्णन करना था। देखिए फिर इसमें केंद्र संबंध से प्रश्न पूछा गया था तो एनटीसी एनसीटीसी के संदर्भ में आपको करना था वर्णन। अगला प्रश्न है कि राज्यपाल की शक्ति और कार्यों तथा इनके बिहार में इनकी भूमिका का वर्णन कीजिए। देखिए फिर तीसरा बार आ गया ये प्रश्न, तो देख सकते हैं किस प्रकार से जो राज्यपाल के संदर्भ में पूछा था कार्य, उसका शक्ति और बिहार के संदर्भ में इसकी भूमिका को पूछा जाता है। तो जरूर इस चीज को खत्म कर लीजिएगा, आप समाप्त कर लीजिएगा पढ़ के। अगला प्रश्न है कि भारत में निर्वाचन आयोग की शक्ति, कार्यप्रणाली एवं स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव में इसकी भूमिका। देखिए फिर से प्रश्न आ गया निर्वाचन आयोग का जो, जो किस प्रकार से जो निष्पक्ष और स्वतंत्र रूप से चुनाव करवाता है और निर्वाचन आयोग की क्या शक्तियां दी गई हैं, आप लोग आर्टिकल समेत इसको बताइएगा। और कार्यप्रणाली किस प्रकार से कार्य करता है, जैसे आचार संहिता, उसके अलावा और सब जो है राजनीतिक पार्टियों का जो एक तरह से उसको वैध करना, उसके बाद बहुत सारी जो प्रक्रियाएं होती हैं इसके और इसको दिखाना था आप लोगों को। अगला प्रश्न है विभिन्न नीति निर्देशक सिद्धांतों का वर्णन कीजिए, यानी डीपीएसपी के बारे में फिर से प्रश्न पूछ लिया गया है, डीपीएसपी के बारे में, डीपीएसपी के बारे में राइटिंग अच्छी से नहीं हो रही अभी। अब देखते हैं 1950 के बाद बिहार में इन्हें किस तरह से क्रियान्वित किया गया। जो डीपीएसपी जो है बिहार के संदर्भ में आपको करना था, डीपी एसपी बिहार के संदर्भ में किस प्रकार से जो है कि क्रियान्वित किया गया 1950 के बाद। यह इसे आप लोगों को दिखाना था कि जैसे बहुत सारे, जैसे अभी बिहार में शराबबंदी है तो वो भी एक डीपीएसपी के तहत अगर देखा जाए तो उसको भी लागू किया गया था। और उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे कि महिलाओं का आरक्षण दिया गया है, ये सब जो चीज़ें हैं वो डीपीएसपी के तहत लागू किया गया है। अब इस, इसको आप लोगों को दिखाना था। अभी के संदर्भ में आप लोग उसको लेके चलिए कि अभी 2020 तक में ये किस प्रकार से क्रियान्वित किया गया बिहार में। आगे प्रश्न देखते हैं हम लोग। यह जो है 48वीं से जो 52वीं एग्जाम हुआ था BPSC का 2009 में, उसमें प्रश्न पूछा गया था क्या कि जाति एवं वर्ग भारतीय राजनीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, इस उक्ति की व्याख्या बिहार के संदर्भ में कीजिए। देखिए फिर से प्रश्न पूछा गया, जाति और वर्ग भारतीय राजनीति के संदर्भ में पूछा गया, लेकिन बिहार के संदर्भ में आप लोगों को देना है राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में और साथ में राज्य बिहार राज्य के परिप्रेक्ष्य में भी इसको आंसर देना था। तो यह टॉपिक जो है बहुत ही महत्वपूर्ण होता है बिहार के संदर्भ में। आगे देखते हैं हम लोग कि बिहार के संदर्भ में ग्राम स्थानीय सरकारें के कार्य उन्नीस सौ चौरानवे से आज तक की व्याख्या कीजिए। मतलब आप लोगों को ध्यान होगा कि जो है जो ग्राम स्थानीय सरकार यानी पंचायती राज जो है वो कब संवैधानिक रूप से लागू किया गया, अगर पता है तो कमेंट में जरूर बताएं आप लोग कौन सा संवैधानिक संशोधन था। उसके बाद क्या है कि ये बिहार के संदर्भ में किस रूप से लोगों को सशक्त किया। जैसे बिहार में आप देख सकते हैं कि महिलाओं को जो है 50% आरक्षण दिया गया है जो आपके स्थानीय सरकार यानी पंचायती राज में दिया गया है। उसके अलावा क्या है कि बहुत सारे जो मेजर्स अपनाए गए हैं जो बिहार के विशेष संदर्भ में, तो उसे भी आप लोगों को दिखाना था। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। मिलीजुली राजनीति भारतीय संदर्भ का प्रमुख लक्षण हो गया है यह, परंतु यह व्यवस्था अभी तक अस्थायी सरकार प्रदान करने में असफल रही, अपनी राय है। मिलीजुली राजनीति अर्थात यह गठबंधन की राजनीति की बात कर रहा है, गठबंधन की राजनीति, गठबंधन राजनीति की बात कर रहा है, तो यह किस संदर्भ में भी जो है इसका जो अस्थायी सरकार का जो है वो असफल प्राप्त करने में असफल हो रहे हैं, तो उसको दिखाना था किस पर खींचातानी होती है। विभिन्न विभिन्न राजनीतिक दल के अपने अपने आकांक्षाएं होती है, क्षेत्रीय आकांक्षाएं होती हैं, कुछ राष्ट्रीय आकांक्षाएं होती हैं, इन सबों को आपस में टकराव या फिर एक दूसरे का जो है आप लोग इंटरेस्ट जो है इस कारण से जो है मतभेद होता है, या इस कारण से अस्थायी सरकार जो है वो लंबे काल तक नहीं देखने को मिलता है। और बिहार के संदर्भ में भी इसे आप लोग लिखने का प्रयास कीजिए। अगला प्रश्न है कि भारतीय संघीय व्यवस्था में समसामयिक के दिखो यानी रिसेंट जो ट्रेंड में की व्याख्या करें, जो एक तरह से जो केंद्र संबंध है, जो संघीय व्यवस्था उसके बारे में करना था हम लोगों को, क्या राज्यों को अधिक क्षमता की आवश्यकता है, यानी कि राज्यों को ऑटोनॉमी की बात किया गया है कि और ऑटोनॉमी दिया जाए, तो इसके संदर्भ में आप लोगों को करना होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं सातवीं अनुसूची जो होती है अपना सेवन शेड्यूल में जो केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची दिया गया है। उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे जो है समसामयिक यानी जो रिसेंट ट्रेंड्स हैं जिसको संघीय व्यवस्था के संबंध में होते हैं, जैसे आप कोरोना के संदर्भ में आप अभी क्या कर सकते हैं, कोरोना के संदर्भ में भी आप रिसेंट ट्रेंड इसके बारे में देख सकते हैं। उसके अलावा भी बहुत सारे नीति आयोग के संदर्भ में और बहुत सारे ऐसे जगह हैं जहाँ पे जो अभी रिसेंट ट्रेंड्स में वो बदलाव देखा गया है और राज्य को उसको ऑटोनॉमी किसकी आवश्यकता क्यों है, उसको दिखाना था। अगला प्रश्न देखते हैं आगे। ये सैंतालीसवें BPSC में प्रश्न पूछा गया था जो 2007 में हुआ था कि चुनाव लोकतंत्र की हृदय गति के समान है। देखिए चुनाव आयोग से संबंधित प्रश्न है ये। यदि वे बहुत जल्दी जल्दी या बहुत अनियमित रूप से होते हैं तो लोकतंत्र का पतन हो जाता है। देखिए बार बार चुनाव होना, लगातार अनियमित रूप से चुनाव होना एक तरह से लोगों को जो है वो लोकतांत्रिक संस्थाओं के बीच में आस्था जो है वो कम करता है। उसी रूप से अगर देखा जाए तो भारतीय राजनीति के संदर्भ में मध्यावधि चुनाव पर अपने विचार व्यक्त किए, मतलब जो मिड टर्म चुनाव होता है उसके बारे में भी आप लोगों को अपने विचार करना था। तो आपके जो ये फ्रिक्वेंट चुनाव है इसके संबंध में आप क्या विचार रखते हैं, इससे क्या नुकसान हो सकते हैं, इससे क्या इसके लाभ तो उतने नहीं है जितना इससे नुकसान है, तो उसको आप लोगों को ध्यान रखते हुए मध्यावधि चुनाव पर अपने विचार अभिव्यक्त करने थे। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। आरक्षण का मुद्दा राजनीतिक दलों के लिए वोट बैंक के दृढ़ीकरण के अतिरिक्त कुछ नहीं है। तो शोषित वर्ग का सामाजिक न्याय प्रदान करवाने के लिए आरक्षण के अतिरिक्त आप क्या तरीके सुझा सकते हैं? ये देखिए, ये आपका आपका कुछ क्रिएटिव कंस्ट्रक्टिव आपका आंसर इसमें बहुत अच्छे तरीके से लिख सकते हैं कि आरक्षण के अतिरिक्त आप क्या तरीके सुझा सकते हैं। देखिए, अब जान रहे हैं कि आरक्षण जो लागू किया गया था वो शुरुआती बीस वर्षों के लिए लागू किया, फिर धीरे धीरे क्या है वोट बैंक के राजनीतिक कारण उसे लगातार बढ़ाते गया। अब तो आरक्षण को एक तरह से अनिवार्य कर दिया गया है सभी जगह पर। तो अब देख सकते हैं कि आरक्षण जो है राजनीतिक दल का जो है वो अपने वोट बैंक को सुदृढ़ करने के लिए यूज करते थे और प्रकार से अब अपरिहार्य हो गया है। अब लेकिन क्या है कि आरक्षण को कैसे आप जो है कम कर सकते हैं, कैसे इसके अलावा भी जो है आप सामाजिक न्याय को प्रदान किया जा सकता है, सामाजिक न्याय कैसे कर सकते हैं, तो आप जरूर इसको आंसर लिखने का प्रयास कीजिए, अगर हो तो कमेंट में भी कीजिए। अगला प्रश्न देखें तो यह छियालीसवें BPSC में जो 2005 में हुआ था उससे प्रश्न पूछा गया था, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के आधारभूत प्रावधानों का वर्णन कीजिए। देखिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन क्या हुआ था आप कमेंट में जरूर बताएं, और उसके जो आधारभूत जो प्रावधान थे उसे भी लिखना था। तो ये नॉर्मल एक सीधा सीधा सा क्वेश्चन है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। भारतीय चुनाव आयोग के निर्देशन के अंतर्गत आबाद व निष्पक्ष चुनाव के संचालन में नौकरशाह की भूमिका, यानी जो आपके नौकरशाह मतलब इस जो जिले के जो हेड होते हैं, डीएम होते हैं, वहाँ के आपके एसपी होते हैं, उसके अलावा जो आपके निचले प्रखंड स्तर पर, अनुमंडल स्तर पर जो भी अधिकारी होते हैं उसकी क्या भूमिका होती है उसे भी आप लोगों को दिखाना था। तो ये ये आपका चुनाव आयोग के संदर्भ में किस प्रकार से चुनाव आयोग जो है पूरे पावर कंट्रोल कर लेता है और उसके निर्देशन में ये डीएम नौकरशाह वगैरह काम करते हैं, तो इनको दिखाना था। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। चुनाव प्रचार से आप क्या समझते हैं? बिहार के चुनाव प्रचार की महत्वपूर्ण पद्धतियों का प्रकाश डालिए। ये भी चुनाव आयोग से संबंधित प्रश्न है। चुनाव चुनाव प्रचार से क्या होता है, किस प्रकार से चुनाव प्रचार किया जाता है, उसके बाद इस समय में आपको आचार संहिता के बारे में भी आपको दिखाना था और साथ में बिहार में चुनाव प्रचार के जो पद्धति है, महत्वपूर्ण पद्धति है, उस पर भी प्रकाश डालना था। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। भारतीय राजनीति में भाषा की भूमिका का विवेचना कीजिए। बिहार में भाषाई संख्या लघुओं लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज के लिए प्रावधानों का जो है वर्णन करना था आप लोगों को। तो जो ये राजनीति में भाषा की भूमिका, देखिए भाषा जो है बहुत महत्वपूर्ण एक तथ्य होता है किसी भी समुदाय को आपस में मिलाने के लिए। तो देखिए भाषा के आधार पर ही पहले जो है आंध्र प्रदेश वगैरह और बहुत सारे राज्यों का गठन भाषाई आधार पर किया गया। तो ये किस प्रकार से जो है एक प्रकार से महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं भारतीय राजनीति में। तो बिहार के संदर्भ में आपको जो लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी है उसके जो प्रावधान दिए गए हैं उसको भी करना है। जैसे बिहार जो है इन संदर्भ में क्या क्या एक्शन या कार्यक्रम कर रहे हैं। इसके अलावा अब नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, पैंतालीसवीं BPSC जो 2002 में हुआ था कि बिहार की राजनीति में जाति धर्म की भूमिका का मूल्यांकन कीजिए। देखिए फिर से आपको पूछ दिया जाति धर्म वर्ण, ये जो है अब जो विभिन्न जो आयाम है उनके अकॉर्डिंग आप लोगों को राजनीति बिहार की देखना आवश्यक है। अगला प्रश्न देखते हैं कि भारत में साझा राजनीति के अभिवार के मुख्य कारण क्या है, इन साझों की संभावनाओं की विवेचना कीजिए। साझा राजनीति जैसे कि गठबंधन की राजनीति एक प्रकार से कर सकते हैं, एक दल दूसरे दल से जो मिलते हैं, एक, एक संगठन दूसरे संगठन से मिलते हैं, इस प्रकार से क्या अभिभार के क्या कारण थे, गठबंधन आखिर क्यों आवश्यकता पड़ी। स्टार्टिंग में गठबंधन नहीं होती थी, लेकिन बाद में जो सेवेंटीज़ एटीज़ के दशक में आ गए किस प्रकार से यह इमर्ज हुआ, उसके बाद अभी जो इसके साथ संभावनाओं से क्या हो सकती हैं, कि आपके राष्ट्रीय आकांक्षाएं और क्षेत्रीय आकांक्षाएं को एक समन्वित करने का कार्य कर सकता है। इसके अलावा भी और क्या क्या संभावनाएं हैं उसको भी आप लोगों को लिखना था। अगला प्रश्न देखते हैं कि भारत के निर्वाचन आयोग पर टिप्पणी करनी थी दो, दो शब्दों में। उसके बाद है सीधा है प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना की प्रकृति एवं महत्व का मूल्यांकन कीजिए। देखिए प्रस्तावना से प्रश्न पूछा गया था पैंतालीसवें में, तो प्रकृति और महत्व इसकी क्या प्रकृति है, और एक तरह से आपको प्रस्तावना लिखना था पूरे प्रस्तावना को, और उसके जो जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं उसको भी आपको डिफाइन करना था। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग कि न्यायिक सक्रियतावाद अर्थ एवं मूल्यांकन करना था, 200 वर्ड में टिप्पणी लिखनी थी इसको। न्यायिक सक्रियतावाद जो है आपका कैसे जुडिशियल एक्टिविज्म, इसका मीनिंग क्या हुआ, इसका इवेल्युएशन करना था आप लोगों को। अगला प्रश्न देखते हैं अब हम लोग, अगला बढ़ते हैं। चौवालीसवीं BPSC 2002 में हुआ था, उसमें क्या प्रश्न पूछा गया था, तो भारत में संशोधन प्रक्रिया क्या है, यानी संशोधन प्रक्रिया के संदर्भ में पूछा जाता है तो संविधान संशोधन की बात कर रहा है, और साथ में तिहत्तरवें संविधान संशोधन की मुख्य धाराओं का वर्णन में कितने संशोधन हो चुके हैं, तो आप लोगों को संविधान संशोधन के जो भी हुआ था उसके संबंध में आप लोगों को देना था और कितने वर्णन हुए हैं उसे भी आप लोगों को इंगित करना था। अगला प्रश्न देखते हैं कि राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का वर्णन कीजिए, मुख्यमंत्री कैसे नियुक्त होता है, बिहार के वर्तमान मुख्यमंत्री की शक्ति, कार्यों और उपलब्धियों का वर्णन कीजिए। देखिए तो एक सिंपल प्रश्न है, कार्यपालिका से, तो आप लोग उसको कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, भारत में सांप्रदायिकता पर नोट लिखिए, जो अपना जो कम्युनिज्म है वो भारत में, उसके ऊपर नोट निकला था। विरोधी दल बीजेपी को सांप्रदायिक दल कहकर क्यों संबोधित किया जाता है, यह चौवालीसवीं BPSC में पूछा गया था, 2002 में हुआ था। उस टाइम में देखिए यह कांग्रेस की सरकार थी केंद्र में, अब जो बीजेपी था विरोधी दल था, तो ये एक तो इसको, इसको एक तो दक्षिणपंथी दल भी कहा जाता है, तो उसको सांप्रदायिक क्यों कहा जाता है सांप्रदायिक दल, तो उसको बार एनालिसिस करना था किस प्रकार से जो बीजेपी का इमर्ज हुआ था वो राम मंदिर के मुद्दे को लेकर हुआ था, कि उसके पहले जो, उसके पहले जो बीजेपी की सीट आई थी इलेक्शंस में और उसके बाद जो सीट आई उसमें बहुत ही अंतर देखा गया, बहुत ही चढ़ाव देखा गया।
इस और इसके जो सांप्रदायिक क्यों कहा जाता है उसको भी देखना था और इस पर नोट भी लिखना था किसे कहते हैं। अगला पर देखते हैं प्रश्न। अब इकतालीस टिप्पणी करना था आपको दो सौ शब्दों में कि भारत में क्षेत्रीयतावाद जो क्षेत्रीयवाद होता है और पोटा कानून जो है पोटा पे भी करना था। तो ये, ये बहुत ही महत्वपूर्ण जो है टॉपिक थे उस टाइम में। अगला प्रश्न देखते हैं अब तैंतालीसवां BPSC जो 2001 में हुआ था उसमें पूछा गया था भारत में वर्ग रचना में जाति की भूमिका। देखिए फिर ये जो है ये आपका जो जाति की भूमिका होता है ये आपको सामाजिक परिप्रेक्ष्य में, राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में, आर्थिक परिप्रेक्ष्य में और विभिन्न परिप्रेक्ष्यों में लेकर चलना होगा कि आपको एक बेहतर समझ होनी चाहिए बिहार के संदर्भ में। अगला प्रश्न है कि बिहार में चुनाव प्रक्रिया पर टिप्पणी लिखना था, यानी चुनाव आयोग के संदर्भ में लिखना था, दो सौ शब्दों में लिखना था। उसके बाद जो भारतीय लोकतंत्र में उभरती प्रवृत्तियों का विश्लेषण कीजिए, जो रिसेंट ट्रेंड्स सभी हैं, जो अब इमर्जिंग ट्रेंड्स हो रहे हैं अभी भारतीय लोकतंत्र में, उसको बारे में लिखना था। तो अभी अगर आप ये 2001 का क्वेश्चन है, हालांकि आप 2020 के जो संदर्भ में आप इसको लिखने का प्रयास कीजिए कि भारतीय लोकतंत्र में जो उभरती जो प्रवृत्तियाँ का विश्लेषण करना है। अब अगला प्रश्न है कि संपत्ति के अधिकार के वर्तमान रूप का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। देखिए संपत्ति के अधिकार को आप लोग जान रहे हैं कि ये पहले मौलिक अधिकार से अब हटा के जो अनुच्छेद 300 के तहत इसको ट्रांसफर कर अलग हटा दिया है, कानूनन अधिकार कर दिया गया है। तो इसका जो है आलोचनात्मक वर्ण मूल्यांकन करना था इस चीज़ का। अगला आप देखते हैं कि जो क्यों हटाया गया, नहीं हटाया गया, ऐसा क्या पॉजिटिव है क्या निगेटिव है, इसको दिखाना था। अगला प्रश्न है कि भारत एक उदारवादी लोकतंत्र राज्य है, इस पर टिप्पणी करना था। किस प्रकार से प्रस्तावना में ही इसे संबोधित किया गया और इसके जो संबंधित जो आर्टिकल्स हैं या फिर जो भी मौलिक अधिकार में जो अनुच्छेद दिए गए हैं उसका आप लोग हिंट लेते हुए, उसका आधार लेते हुए आप उसको टिप्पणी करना था लोकतांत्रिक राज्य के बारे में। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग अब जो है बयालीसवां जो BPSC हुआ था एग्जाम उन्नीस सौ निन्यानवे में, उससे प्रश्न पूछा गया था कि सन 1977 से बिहार की राजनीति में जाति विषय पर एक संक्षिप्त आलोचनात्मक निबंध लिखिए और उन कारणों पर विशेष रूप से प्रकाश डालिए जो वर्तमान स्थिति के लिए उत्तरदायी हैं। तो बिहार की राजनीति फिर से प्रश्न पूछा गया, तो इसलिए आप लोगों से पढ़ लें। अगला प्रश्न है कि केंद्र में मिलीजुली सरकार का प्रयोग से ना तो लोकतंत्र सुदृढ़ हुआ और ना ही सहभागी और सहकारी संघवाद के लिए अनुकूल परिस्थितियां बन सकी। क्या आप सहमत है? संघ, संघवाद है, यहाँ पे वाद होगा। तो देखिए यहाँ पे जो आप गठबंधन की सरकार है उसके जो पॉजिटिव इम्पैक्ट है नेगेटिव इम्पैक्ट है दोनों को आपको लिखना था एक तरह से, और आपका जो किस प्रकार से ये लोकतंत्र को सुदृढ़ नहीं हो पाया, नहीं कर पाया और ना ही सहकारी संघवाद और सहभागिता को बढ़ा पाया। तो ये और एक तरह से ये एक तरह से समन्वय की जगह पे एक तरह से विरोध की भावना को कैसे इमर्ज दिया या फिर उसको जो और जो सकारात्मक पहलू है उसको भी आप लोगों को लिखना था। क्या आप सहमत हैं? तो इसको आप सहमति या असहमति दर्ज करानी थी अपने तर्कों से, अपने वाक्यों से। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग कि भारत के संविधान के उद्देशिका में प्रतिष्ठित दर्शन के औचित्य एवं महत्व का परीक्षण कीजिए। तो उद्देशिका ने प्रस्तावना, संविधान की प्रस्तावना से फिर प्रश्न पूछा गया, तो आप लोग ध्यान रखिए प्रस्तावना को जरूर अच्छे से कंप्लीट कर लें। तो उसमें जो दर्शन है यानी जो उसमें दिए गए हैं फिलोसफीज, आइडियोलॉजी, उसको औचित्य और महत्व का परीक्षण करना था। अगला प्रश्न है कि न्यायिक सक्रियता एक संसदीय लोकतंत्र में दुधारी तलवार है। देखिए फिर से न्यायिक सक्रियता का पूछा गया, यानी जुडिशियल एक्टिविज्म के बारे में पूछा गया है कि कैसे ये एक जो है लोकतंत्र, जो संसदीय लोकतंत्र में दुधारी तलवार है, किस प्रकार से ये लोकतंत्रीय भावना को हनन करता है, किस प्रकार का ये काम करता है, तो उसे आप लोगों को टिप्पणी करनी थी इस संदर्भ में आप लोगों का। अगला प्रश्न है कि अनुच्छेद 356 की भावना को समझने के लिए उसे अनुच्छेद 355 से मिलाकर पढ़ा जाना चाहिए। इस पे 200 वर्ड में टिप्पणी लिखना था, तो आप लोग जरूर बताइए कि अनुच्छेद 355 किससे संबंधित है, कमेंट में जरूर करें अगर आप पता है तो। अगला प्रश्न आप पढ़ते हैं हम लोग। इकतालीसवें BPSC में जो उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था, उसे प्रश्न पूछा गया था कि भारतीय राजनीति में जाति की भूमिका का वर्णन कीजिए। देखिए फिर से प्रश्न पूछा गया जाति की भूमिका, तो आप देख सकते हैं कि विभिन्न विभिन्न जो BPSC एग्जाम हुए उसमें जाति की भूमिका, वर्ग की भूमिका, वर्ण की भूमिका उसमें पूछा जाता है, तो इसे आप लोग जरूर खत्म कर लें। अगला प्रश्न है कि राज्यपाल की शक्तियों का विवेचना कीजिए तथा बिहार के वर्तमान घटनाओं को संदर्भ में उसकी मूल्यांकन कीजिए। तो देखिए फिर से प्रश्न रिपीट हो रहा है, जो बिहार के कार्य जो शक्ति है राज्यपाल के वो करना था और बिहार के संदर्भ में इसको रेफरेंस में करना था साथ में। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति का परीक्षण कीजिए। देखिए भारत के जो राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है तो जैसे किस प्रकार से निर्वाचन होता है, कौन कौन भाग लेते हैं, कितना क्या मत होता है, जैसे एकल एकल संक्रमणीय जो पद्धति होती है, उसके अलावा जो और जो इसमें आयोग इसका जो निर्वाह निर्वाचन के लिए अर्हता चाहिए यानी योग्यता चाहिए, उसके साथ में विभिन्न जो पक्ष हैं उसको आप लोगों को दिखाना था। अगला प्रश्न है भारतीय संघवाद यानी इंडियन फेडरलिज्म में उभरती हुई प्रवृत्तियों का विश्लेषण कीजिए। तो ये एक तरह से जो केंद्र संबंध में एक तरह से इसको देखा जाए संघवाद जो है वो संघ, भारत जो है वो राज्यों का संघ है, तो इसको केंद्र संबंध में देखा जाए। और जो उभरती प्रवृत्ति जो अभी रिसेंट ट्रेंड्स है ये हालांकि उन्नीस सौ संतानवे क्वेश्चन है, लेकिन आप 2020 के रेफरेंस में भी इसे आप लिखने का प्रयास कीजिए कि अभी क्या जो ट्रेंड्स अभी उभर रहे हैं भारतीय संघवाद में। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। भारत के संविधान में निहित राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की विवेचना करें, उसका महत्व बताएं। तो डीपीएसपी के बारे में फिर पूछ लिया गया है। देखिए डीपीएसपी के क्या है, उसको विवेचना करना था, उसका महत्व को, इंपॉर्टेंस को बताना था, कैसे ये डीपीएसपी जो किसी भी राज्य को कल्याणकारी राज्य बना सकते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत संसदीय संप्रभुता का क्या अर्थ होता है। क्या आप भारतीय संसद को प्रभुत्व संपन्न या गैर प्रभुत्व संपन्न या दोनों संपन्न से आप क्या समझते हैं, आप अपने विचार दीजिए। तो देखिए संसदीय संप्रभुता क्या है, इसका अपना विचार अपना देना है साथ में। अगला प्रश्न है थर्टी नाइन्थ में BPSC में उन्नीस सौ तिरानवे में पूछा गया था कि भारतीय में पंचायती राज के उद्देश्यों और उसकी विशेषताओं का उल्लेख करना था। तो पंच ये सिंपल क्वेश्चन था कि पंचायत पंचायती राज जो लाया गया क्यों लाया गया था, उसके उद्देश्य क्या था, उसके जो विशेषताएं हैं वो किस प्रकार से हैं, वो किस प्रकार से सशक्त करने का काम करता है, किस प्रकार से जो है वो पावर का जो है स्थानांतरण या पावर का विभाजन करता है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग फिफ्टी नाइन प्रश्न, भारत में किस राज्य के राज्यपाल की शक्तियां एवं उसकी जो परिस्थितियां का परीक्षण कीजिए। तो राज्यपाल के बारे में फिर पूछा गया कार्य शक्तियां और उसका स्थिति के बारे में, तो ये रिपीटेड प्रश्न है। अगला प्रश्न देखते हैं कि भारतीय संविधान में लिखित मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख कीजिए। तो ये देखिए डीपीएसपी के जो अगला है उसके तहत आता है मौलिक कर्तव्य। मौलिक कर्तव्य क्या क्या है कि और उसको कब कब लागू किए गए हैं और उसको बारे में व्याख्या करनी थी। अगला प्रश्न अब देखते हैं कि भारतीय संविधान को अर्धसंघीय यानी क्वासी फेडरलिज्म क्यों कहा जाता है, इसका परीक्षण करना था। तो ये जो है क्यों कहा जाता है क्वासी फेडरलिज्म, इसको जरूर लिखिए आप लोग, आंसर राइटिंग कीजिए। तो अभी तक हम इस प्रकार से हम लोग जो है टोटल इकसठ प्रश्न देख चुके हैं। इकसठ प्रश्न में अगर आप इस इन्हीं सब प्रश्नों पर अगर आप अभ्यास करें, इन्हीं सब प्रश्नों को आप दे, देखते हुए आप टॉपिक को कवर करें तो आने वाले जो पैंसठवें BPSC का मुख्य परीक्षा होने वाला है, इसमें जो है आप आसानी से जो है तीन प्रश्न करने में सक्षम होंगे। इस प्रकार से यह वीडियो समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों में ये वीडियो शेयर कीजिए। अगर ये और जाते जाते थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। धन्यवाद।